मुझसे न होते खफा, प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा। एक तुम ही हो जो मुझसे न होते खफा, प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा। एक तुमने ही मुझको लगाया गले, एक तुमने ही मुझको लगाया गले, जिंदगी में तुम ही मेरे संग संग चले। एक तुमने ही मुझको लगाया गले, जिंदगी में तुम ही मेरे संग संग चले। तुमने मुझको निकाला है उस दौर से, तुमने मुझको निकाला है उस दौर से, जब लगी चोट दिल को बड़े जोर से, हाथ थामा है तुमने, हाथ थामा है तुमने मेरा हर दफा, हाथ थामा है तुमने मेरा हर दफा, प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा, साथ तेरे वफा।
ओम शांति। आज 21 सितंबर 2020 के प्यारे बाबा के मधुर महावाक्य हैं। मुरली का सार है, मीठे बच्चे, संगम पर तुम्हें प्यार का सागर बाप प्यार का वर्षा देते हैं, इसलिए तुम सबको प्यार दो, गुस्सा मत करो।
क्या समझा रहे हैं बाबा? संगम पर बाबा हमको प्यार का सागर बाबा प्यार का वर्षा दे रहे हैं, इसलिए तुम सबको प्यार दो, गुस्सा मत करो। आज की मुरली का प्रश्न है, अपने रजिस्टर को ठीक रखने के लिए बाबा ने तुम्हें कौन सा रास्ता बताया है? अपने रजिस्टर को ठीक रखने के लिए बाबा ने तुम्हें कौन सा रास्ता बताया है? उत्तर है, प्यार का रास्ता बाबा तुम्हें समझाते हैं, श्रीमत देते हैं, बच्चे हर एक के साथ प्यार से चलो, किसी को भी दुख नहीं दो, कर्मेंद्रियों से कभी भी कोई उल्टा कर्म नहीं करो, सदा ये जांच करो कि मेरे में कोई आसुरी गुण तो नहीं है, मैं मूडी तो नहीं हूँ, कोई भी बात में मैं बिगड़ता तो नहीं हूँ। तो ये बाबा ने अटेंशन दिलवाया कि अपने अंदर ये हमें चेकिंग करनी है कि हमारे अंदर सब आत्माओं के प्रति स्नेह है, तो कभी भी हमारी मूड अपसेट तो नहीं होती है, कभी हम हमारी मूड में उतार चढ़ाव तो नहीं आते हैं। तो बाबा ने कहा ये आसुरी गुण है, तो इसलिए बाबा की श्रीमत क्या है, सबके साथ प्यार से चलना है, सबके साथ प्यार से व्यवहार करना है, सबके प्रति शुभ भावना रखनी है, शुभ कामना रखनी है। गीत है ये वक्त जा रहा है, ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीत सुना, दिन प्रतिदिन अपना घर अथवा मंजिल नज़दीक होती जाती है। अब जो कुछ श्रीमत कहती है, बाबा ने कहा उसमें गफलत ना करो। बाबा का डायरेक्शन मिलता है, सबको मैसेज पहुंचाओ। बच्चे जानते हैं लाखों करोड़ों को ये मैसेज देना है, फिर कोई समय आ भी जाएंगे, जब बहुत हो जाएंगे तो बहुतों को मैसेज देंगे। बाबा का संदेश सबको देना है, बाबा का मैसेज तो सबको ही मिलना है। मैसेज तो बहुत सहज है, सिर्फ ये बोलना है अपने को आत्मा समझकर बाबा को याद करो। कोई भी कर्मेंद्रियों से मनसा वाचा कर्मना कोई भी बुरा कर्म नहीं करना है। बाबा कहते हैं ना मन से ना वचन से कर्म से कोई भी ऐसा हमें कार्य नहीं करना है। दिल में ये संकल्प आता है गुस्सा करें, अब बुद्धि तो मिली है ना कि हमें गुस्सा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। गुस्सा करेंगे तो क्या बनेगा, पाप बन जाएगा। बाबा को याद करने से पुण्य आत्मा बन जाएंगे। ऐसे नहीं अच्छा अभी हुआ फिर नहीं करेंगे। कई बार कई बच्चे ये कहते हैं अच्छा अभी हो गया ना फिर नहीं करेंगे।
ऐसे फिर फिर कहते रहने से तो आदत पड़ जाएगी। मनुष्य ऐसा कर्म करते हैं तो समझते हैं ये पाप नहीं है, विकारों को पाप नहीं समझते हैं। अभी बाबा ने बताया है ये सबसे बड़े से बड़ा पाप है। क्या करना? गुस्सा करना बड़े से बड़ा पाप है। इन पर जीत पाना है और सबको बाबा का मैसेज देना है कि बाबा को, बाबा कहते हैं मुझे याद करो क्योंकि मौत सामने खड़ा है। जब कोई मरने पर होते हैं तो उनको कहते हैं गॉड फादर को याद करो, रिमेंबर गॉड फादर। वे समझते हैं ये गॉड फादर पास जाते हैं, परंतु वो लोग ये जानते ही नहीं गॉड फादर को याद करने से क्या होगा, कहाँ जाएंगे। आत्मा एक शरीर छोड़ती है, दूसरा लेती है। गॉड फादर के पास तो कोई जा नहीं सकते हैं। तो अब तुम बच्चों को अविनाशी बाप की अविनाशी याद चाहिए। जब तमो प्रधान दुखी हो जाते हैं तब एक दो को कहते हैं गॉड फादर को याद करो। सब आत्माएं एक दो को कहती हैं। कहती कौन है? बाबा ने कहा वो तो आत्मा ही कहती है, ऐसे थोड़े ही कि परमात्मा कहते हैं। बाबा ने कहा आत्मा आत्मा को कहती है। क्या कहती है? बाबा को याद करो। ये एक कॉमन रस्म है, मरने के समय ईश्वर को याद करते हैं। ईश्वर का डर रहता है, समझते हैं अच्छे व बुरे कर्मों का फल ईश्वर ही देते हैं। अब बाबा ने कहा बुरा कर्म करेंगे तो फिर ईश्वर धर्मराज के द्वारा बहुत सजा देंगे, इसलिए डर रहता है। बरोबर कर्मों की भुगतान तो करना ही पड़ेगा। तुम बच्चे अभी कर्म, विकर्म और अकर्म की गति को समझते हो, जानते हो ये कर्म अकर्म हुआ। याद में रहकर जो कर्म करते हैं वे अच्छे करते हैं। रावण राज्य में तो मनुष्य बुरे कर्म करते ही आए हैं। राम राज्य में बुरा काम कभी होता नहीं है। बाबा क्या कह रहे हैं कि राम राज्य में कभी बुरा कर्म होता ही नहीं है। अब श्रीमत तो मिलती रहती है, कहाँ बुलावा होता है कि ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो उसके लिए बाबा ने कहा हर बात में पूछना चाहिए। समझो कोई पुलिस की नौकरी करते हैं तो भी बाबा उनको कहते हैं कि प्यार से समझाओ उनको।
पहले प्यार से समझाना है, सच्ची ना करे तो बाद में मार सकते हैं। प्यार से समझाने में हाथ में आ सकते हैं, परंतु उस प्यार में भी क्या होना चाहिए? योग बल होना चाहिए। तो उस प्यार की ताकत से कोई को भी समझाने से समझ जाएंगे। ये तो जैसे ईश्वर ही समझा रहे हैं, तुम ईश्वर के बच्चे योगी हो। बाबा क्या समझा रहे हैं? तुम ईश्वर के बच्चे हैं और योगी हैं, तुम्हारे में भी ईश्वरीय ताकत भरी हुई है। ईश्वर प्यार का सागर है, उनमें ताकत है ना। बाबा सबको वर्षा देते हैं। तुम जानते हो स्वर्ग में प्यार बहुत होता है, अभी तुम प्यार का पूरा वर्षा ले रहे हो। लेते लेते नंबरवार पुरुषार्थ करते करते प्यारे बन जाएंगे। बाबा कहते किसी को भी दुख नहीं देना है। बाबा क्या समझा रहे हैं बच्चे? कभी किसी को दुख नहीं देना है, अगर दुख देंगे तो दुखी होकर के मरेंगे। बाबा प्यार का रास्ता बताते हैं। मनसा में आने से फिर वह शक्ल में आ जाता है। कर्मेंद्रियों से कर लिया तो बाबा ने कहा सारा रजिस्टर ही खराब हो जाएगा। देवताओं की चाल चलन का गायन करते हैं, इसलिए बाबा कहते हैं देवताओं के पुजारियों को समझाओ। वे महिमा गाते हैं, आप सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण हो। और अपनी चाल चलन भी बाबा सुनाते हैं। बाबा हम बच्चों को ये भी बताते हैं, बच्चे तुम्हारी चाल चलन कैसी है, तो उनको समझाओ तुम ऐसे थे अब नहीं हो फिर होंगे जरूर। बाबा ने कहा ये बात भी समझानी चाहिए कि तुम ही क्या थे, सोलह कला संपूर्ण थे, संपूर्ण निर्विकारी थे, अभी नहीं है, फिर से ऐसे बनना है। तुमको ऐसे देवता बनना है तो तुम अपनी चाल ऐसी रखो तो तुम ये बन जाएंगे। अपनी जांच करनी है, हम संपूर्ण निर्विकारी हैं, हमारे में कोई आसुरी गुण तो नहीं है, ये चेकिंग करनी है। कोई बात में बिगड़ता तो नहीं हूँ, मूड़ी तो नहीं बनता हूँ। अनेक बार तुमने पुरुषार्थ किया है। बाबा कहते हैं तुमको ऐसा बनना है क्योंकि बनाने वाला हाजिर है। कहते हैं कलप कलप तुमको ऐसे बनाता हूँ। कलप पहले जिन्होंने ज्ञान लिया है वे जरूर आकर लेंगे।
पुरुषार्थ भी कराया जाता है और बेफिक्र भी रहते। ड्रामा की नूंध ही ऐसी है। कोई कहते हैं ड्रामा में नूंध होगी तो कर लेंगे। हम्म, कई बच्चे ड्रामा के ऊपर छोड़ करके बैठ जाते हैं, होगा तो देख लेंगे। अच्छा चार्ट होगा तो ड्रामा कराएगा, समझा जाता है इनकी तकदीर में है नहीं। पहले पहले भी एक ऐसे ही बिगड़ा था, तकदीर में नहीं था, बोला ड्रामा में होगा तो कर लेंगे और ड्रामा हमसे पुरुषार्थ कराएगा, बस छोड़ दिया। मैंने कहा ऐसे तुमको बहुत मिलेंगे। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट तो ये खड़ी है, बैस तो तुम्हारे पास है। जैसे अपना पोता मेल देखते हो तो बाबा ने कहा बैज भी तुम्हारे पास है ना, तो बैज को भी देखो, अपनी चाल चलन को भी देखो। कभी भी क्रिमिनल आंखें ना हो, मुख से कोई इविल बातें ना निकले। इविल बोलने वाला ही नहीं होगा तो कानों से सुनेंगे कैसे? सतयुग में सब दैवी गुणों वाले होते हैं, इविल कोई बात ही नहीं है। इन्होंने भी प्रारब्ध बाबा बाप के द्वारा ही पाई है। ये तो सबको बोलो बाबा को याद करने से विक्रम विनाश हो जाएंगे, इसमें नुकसान की कोई बात नहीं है। संस्कार तो आत्मा ही ले जाती है। सन्यासी होगा तो फिर सन्यास धर्म में आ जाएगा। झाड़ तो उनका बढ़ता रहता है ना। इस समय तुम बदल रहे हो। मनुष्य ही देवता बनते हैं, सब कोई इकट्ठे थोड़े ही आएंगे, आएंगे फिर नंबरवार। ड्रामा में कोई बगैर समय एक्टर थोड़े ही स्टेज पर आ जाएंगे। अंदर बैठे रहते हैं, जब समय होता है तो बाहर स्टेज पर आते हैं पाठ बजाने के लिए। वह होता है हद का नाटक और ये है बेहद का। बुद्धि में है हम एक्टर्स को अपने समय पर आकर अपना पार्ट बजाना है। ये बेहद का बड़ा झाड़ है, नंबरवार आते जाते हैं। पहले पहले एक धर्म था, सभी धर्म वाले तो बाबा ने कहा पहले पहले आ नहीं सकते हैं। पहले तो देवी देवता धर्म वाले आएंगे पाठ बजाने के लिए, सो भी नंबरवार। झाड़ के राज को भी समझना है। बाबा आकर सारे कल्प वृक्ष का ज्ञान सुनाते हैं। इनकी भेंट फिर निराकारी झाड़ से होती है। एक बाबा ही कहते हैं मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ का मैं बीज हूँ।
बीज में ही झाड़ समाया हुआ नहीं है, लेकिन झाड़ में सारा ज्ञान समाया हुआ है। हर एक का अपना अपना पार्ट है। चैतन्य झाड़ है ना, देखो झाड़ के पत्ते भी निकलते हैं, सो भी नंबरवार। अब एकदम तो पत्ते नहीं निकलते हैं, धीरे धीरे निकलते हैं। इस झाड़ को भी कोई समझते नहीं है, इनका बीज ऊपर में है, इसलिए इनको उल्टा वृक्ष कहते हैं। अब रचयिता बाप तो ऊपर हैं। तुम जानते हो हमको जाना है घर जहाँ आत्माएं रहती हैं। अभी हमको पवित्र बनकर जाना है। तुम्हारे बाबा ने कहा योग बल से सारा विश्व पवित्र हो जाता है। तुम्हारे लिए तो पवित्र सृष्टि चाहिए ना। तुम पवित्र बनते हो तो तुम्हें दुनिया भी कैसी चाहिए? पवित्र चाहिए। तो बाबा ने कहा मीठे मीठे बच्चों को ये सारा राज बुद्धि में होना चाहिए, कैसे हम पुनर्जन्म लेते हैं। चौरासी का जो चक्र तुम्हारा पूरा होता है तो सबका पूरा होता है, सब पावन बन जाएंगे। ये अनादि बना हुआ ड्रामा है, एक सेकंड भी ठहरता नहीं है। सेकंड बाय सेकंड जो कुछ होता है सो फिर कल्प के बाद फिर से होगा। हर एक आत्मा में अविनाशी पार्ट भरा हुआ है। वे एक्टर्स करके दो चार घंटे का पार्ट बजाते हैं। ये तो आत्मा को नेचुरल पार्ट मिला हुआ है, तो बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। खुशी की बात तो ये है, अति इंद्रिय सुख अभी संगम का ही गाया हुआ है। बाबा ने कहा अगर सुख मिलता है तो कहाँ मिलता है? अति इंद्रिय सुख यहीं संगम पर मिलता है। बाबा आते हैं इक्कीस जन्मों के लिए, हमें सदा सुखी बनाते हैं। ये तो खुशी की बात है। जो अच्छी रीति समझते और समझाते हैं वे सर्विस पर लगे रहते हैं। जो अच्छी रीति समझते हैं समझाते हैं वो सेवा करते रहेंगे। कोई बच्चे खुद ही अगर क्रोधी हैं तो दूसरे में भी फिर प्रवेशता हो जाती है। ताली दो हाथ की बजती है, यहाँ भी ऐसे, माने का वहाँ तो ऐसे नहीं होता है। यहाँ तुम बच्चों को शिक्षा मिलती है। कोई क्रोध करता है तो तुम क्या करो, उस पर फूल चढ़ाओ। प्यार से समझाना चाहिए कि ये भी एक भूत है। बाबा ने क्या कहा, क्रोध करना भी क्या है, भूत है, बहुत नुकसान कर देते हैं। कभी भी क्रोध नहीं करना चाहिए। सिखलाने वाले में तो क्रोध बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
नंबरवार पुरुषार्थ करते रहते हैं, किसी का तीव्र पुरुषार्थ होता है, किसी का ठंडा होता है। ठंडे पुरुषार्थ वाले जरूर अपनी बदनामी कर देते हैं। कोई में क्रोध है तो जहाँ जाते हैं वहीं से उसको निकाल दिया जाता है। जो क्रोधी होता है कहीं भी जाएगा, बाबा ने कहा वो क्रोध तो करेगा ही, फिर क्रोध करने वाले को कोई रखता भी नहीं है। कोई भी बद चलन वाले रह नहीं सकते हैं। इम्तहान जब पूरा होगा तो सबको पता पड़ेगा कि कौन-कौन क्या बनते हैं। सब साक्षात्कार होगा। जो जैसा काम करते हैं फिर उनकी ऐसी ही महिमा होती है। तुम बच्चे ड्रामा के आदि मध्य अंत को जानते हो। क्या कह रहे हैं बाबा? ड्रामा के आदि मध्य अंत को जानते हैं। तुम सब अंतर्यामी हो। आत्मा अंदर में जानती है ये सृष्टि चक्र कैसे फिरता है। सारे सृष्टि के मनुष्यों की चाल चलन का, सब धर्मों का तुम्हें ज्ञान है। उनको क्या कहा जाएगा? अंतर्यामी। आत्मा को तो सब मालूम पड़ गया है। ऐसे नहीं कि भगवान घट घट के वासी हैं और उनको जानने की क्या दरकार है। बाबा का वो तो अभी भी कहते हैं जो जैसा पुरुषार्थ करता है उसको वैसा ही फल मिलता है। मुझे जानने की क्या दरकार है, जो करता है उसकी सजा भी खुद पाएंगे। बाबा ने कहा ऐसी चलन चलने वाले अधम गति को पाते हैं। पद बहुत कम हो जाएगा। उस स्कूल में तो नापास हो जाते हैं, फिर दूसरे वर्ष पढ़ते हैं। ये पढ़ाई तो कल्प कल्पांतर के लिए है। अब ना पढ़े तो कल्प कल्पांतर नहीं पढ़ेंगे। ईश्वरीय लॉटरी तो पूरी लेनी चाहिए ना। बाबा क्या कह रहे हैं? ईश्वरीय लॉटरी पूरी लेनी चाहिए। ये बातें तुम बच्चे समझ सकते हो। अब भारत सुख धाम होगा तो बाकी सब फिर शांति धाम में होंगे। बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए। अब हमारे सुख के दिन आते हैं। दीपमाला के दिन नज़दीक होते हैं तो कहते हैं बाकी इतने दिन हैं फिर नए कपड़े पहनेंगे। तुम भी कहते हो स्वर्ग आ रहा है, क्यों ना हम अपना श्रृंगार करें, फिर स्वर्ग में तो बाबा ने कहा अच्छा सुख पाएंगे। साहूकार को तो साहूकारी का बड़ा नशा रहता है। मनुष्य बिल्कुल घोर अंधियारे में है, बाबा ने कहा नींद में है। तो फिर अचानक पता पड़ेगा ये तो सच कहते थे। सच को तब समझे जब सच का संग हो। बाबा ने क्या कहा? सच को तब समझेंगे जब सच का संग हो। तुम अभी सच के संग में हो, तुम सत बनते हो सत बाप के द्वारा।
वे सब असत्य बनते हैं, असत्य के द्वारा। अभी कॉन्ट्रास्ट भी छपा रहे हैं कि भगवान क्या कहते हैं और मुझसे क्या कहते हैं। मैगजीन में भी तुम बाबा ने कहा कॉन्ट्रास्ट डाल सकते हैं ना, कि इसमें क्या अंतर है। आखिर विजय तो तुम्हारी है, जिन्होंने कल पहले पद पाया है वे जरूर पाएंगे, ये तो सर्टेन है। वहाँ अकाले मृत्यु होती नहीं है, वहाँ तो आयु भी बड़ी रहेगी। जब पवित्रता थी तो बड़ी आयु थी। पतित पावन परमात्मा बाप हैं तो जरूर उन्होंने ही हमको पावन बनाया होगा। कृष्ण की बात तो शोभती नहीं है। पुरुषोत्तम संगम युग पर कृष्ण फिर कहाँ से आएगा? वही फीचर्स वाला मनुष्य तो फिर होता नहीं है। चौरासी जन्म, चौरासी फीचर्स, फिर चौरासी एक्टिविटी। ये बना बनाया खेल है, उसमें फर्क पड़ नहीं सकता है। बाबा क्या समझाते हैं, ये बना बनाया खेल है, इसमें फर्क पड़ नहीं सकता है। ड्रामा कैसा वंडरफुल बना हुआ है। आत्मा छोटी बिंदी है, आत्मा छोटी बिंदी है, उसमें अनादि पाठ भरा हुआ है, इसको कुदरत कहा जाता है। मनुष्य सुनकर वंडर खाएंगे, परंतु पहले ये पैगाम देना है, बाबा को याद करना है। वही पतित पावन है, सर्व का सदगति दाता है। सत्युग में तो दुख की बात होती नहीं है, कलयुग में तो कितना दुख है, परंतु ये बातें समझने वाले नंबरवार हैं। बाबा तो रोज समझाते रहते हैं, तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा आया हुआ है हमको पढ़ाने के लिए, फिर वो हमें साथ ले जाएंगे। बाबा की याद में बहुत तड़पती हैं। बाबा कहते हैं बांदेलियाँ तो सबसे ज़्यादा याद करती हैं क्योंकि वो बाबा की याद में तड़पती हैं। बाबा कहते बच्चे याद की यात्रा में रहो, दैवी गुण धारण करो तो बंधन कटते जाएंगे और पाप का घड़ा खत्म होता जाएगा। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाबा को नमस्ते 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 जी। गुड मॉर्निंग बाबा। ओम शांति।
धारणा के लिए मुख्य सार है, अपनी चाल चलन देवताओं जैसी बनानी है। कैसी बनानी है? अपनी चाल चलन देवताओं जैसी बनानी है। कोई भी इविल बोल मुख से नहीं बोलने हैं। कोई भी इविल बोल मुख से नहीं बोलने हैं। ये आंखें कभी भी क्रिमिनल ना हो। दूसरी पॉइंट है, क्रोध का भूत बहुत नुकसान करता है। ताली दो हाथ से बजती है, इसलिए कोई क्रोध करता हो तो किनारा कर लो और उन्हें प्यार से समझा दो। बाबा ने क्या कहा कि क्रोध को बाबा ने क्या कहा, ये भी एक भूत है और ये बहुत नुकसान करता है। सामने रहेंगे तो और ही क्या होगा, आपका भी मूड खराब हो जाएगा। किसी को क्रोध आता है तो उससे उस समय किनारा कर लो और कुछ भी मुख से नहीं बोलो। आज का वरदान है अव्यक्त स्वरूप की साधना द्वारा पावरफुल वायुमंडल बनाने वाले अव्यक्त फरिश्ता भव। अव्यक्त स्वरूप की साधना द्वारा पावरफुल वायुमंडल बनाने वाले अव्यक्त फरिश्ता भव। वायुमंडल को पावरफुल बनाने का साधन है अपने अव्यक्त स्वरूप की साधना। अपने अव्यक्त स्वरूप की साधना, इसका बार बार अटेंशन रहे, क्योंकि जिस बात की साधना की जाती है उसी बात का ध्यान रहता है। तो अव्यक्त स्वरूप की साधना अर्थात बार बार अटेंशन की तपस्या चाहिए। बाबा ने कहा बार बार क्या करो, ये ध्यान दो कि मुझे तपस्या करनी है। इसलिए अव्यक्त फरिश्ता भव के वरदान को बाबा ने कहा, बाबा ने हमको फरिश्ता भव का वरदान दिया है कि बच्चे तुम फरिश्ता हो, तुम ही थे तुम ही हैं। तो बाबा ने कहा उस वरदान को स्मृति में रख शक्तिशाली वायुमंडल बनाने की तपस्या करो तो आपके सामने जो भी आएगा वे व्यक्त और व्यर्थ बातों से परे हो जाएगा। और स्लोगन है सर्वशक्तिमान बाबा को प्रत्यक्ष करो। क्या करो? सर्वशक्तिमान बाबा को प्रत्यक्ष करने के लिए एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ। इसलिए एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाना है तो बाबा ने कहा तभी बाबा की प्रत्यक्षता हो सकती है। ओम शांति।